कैलवरी चर्च जितने सारे हमारे फेस्बुक पर देखने वाले हमारे शुरोत आजण आपको प्रभु येशु मसी के नाम में सलाम और प्रभु परमेशर आपको बहुत बहुत आशिशित करें और कितना सुन्दर समय कि हम प्रभु की प्रशांसा कर सकते हैं, जब कि दुनि प्रभू के लोग जहें, वो प्रातना कर रहे हैं, दुष्टा आत्माएं दूर कर रहे हैं, और इसलिए हम प्रभू का धनेवाद देते हैं, कितना भला हमारा परमेशर है, कितना अच्छा हमारा परमेशर है, आईए हम दुआ करेंगे, सिट जॉली हमरे बीच में है, और वो hall hallelujah हम तेरी प्रश्यासा करते हैं, तेरी आरादना करते हैं, तुझे धन्यवाद देना चाहते हैं, हम सब जितने प्रबुजी इस डिवाइस से, अपने डिवाइस से जुड़े हैं, प्रमेश उनलाइन मीटिंग में हैं, प्रमेश पिता तु हर एक ओ आशीच दे, हर एक की हरे की सुरक्षा कर, प्रभु तु हमारा दुर्ड़गर है, तु हमारा शरन स्थान है, आज प्रभु जी हालेलुई हम तेरी शरन में आते हैं, ओ प्रभु जी तेरे बिना हमारी भलाई कहीं नहीं है, पहीं नहीं प्रभु जी, इसलिए हम धने वा देते हैं, प्रभु तु का नाम से जाती रहे धन्यवाद एशु आज तेरे वच्छ जो हम प्रतिग्याओं को क्लेम करते हैं प्यारे इशु जी तेरा वच्छन को हम प्रभु जी अपने जीवन में परमेशे पिता अधिकाई से बसने देना चाहते है प्यारी शुराजा, हालेलुया प्रभू, हम तेरी बातों पर मन लगाना चाहते हैं, हम स्वर्गे बातों पर मन लगाना चाहते हैं, आशिश दे, आज की सभा को अपने लहु से ढाप ले, प्रभू, हमारा गीत काना, हमारा रात ना करना, हमारा प्रात आपना करना हमारा बच्चनों का सुनना तुझे अच्छा लगे प्रभु जी तु आनन्देत हो प्यारे शुराजा तेरा बच्चन कहता है कि यहवा की स्थुति करना धर्मियों को सोता है हाले लिया प्रभु जी हमारा स्थुति करना तुझे अच्छा लगे अशिष्टे य प्रभु ये परमेश प्रभु येश्व मसी ने कहा था कि मैं तुम्हें अनात नहीं छोड़ूंगा और मैं तुम्हें एक सहायक के रूप में पवित्रा आत्मा भेजूंगा तो आज कल ज्यादातर लोगों का ध्यान जो है वो जो है वो कोवीड की उपर है इतने लोग मर ग लुए और आज अपना ध्यान आप जो है उस कोवीड पर लगएए बलकि आज अपना ध्यान आप पवित्रा आत्मा पर लगाए जो आपको सहायक के रूप में भेजा गया है और वह सहायक है वो पवित्राइफंदम, अरुस पवित्रान पर मन लगाएए निस्हान कोई बुरी बात नहीं है लेकिन जो है चुटपूट अपनी निउस देख ले सारे चीज़े देख ले महामारी तो महामारी है लेकिन उसी में हम लगे रहेंगे तो वो दहशत की आप महरेक विक्ति के जीवन में आ रही है और बहुत लोग जो है जो मरने वाले नहीं वो उनको भ emotional के प्रभेश ने प्वित्र आत्मा आपके लिए भेजा गया है और वो प्वित्रा आत्मा हमारी श्रीरो में रहता है कि तुम नहीं जान दे कि तुम्हरा शरीर पवित्रा आत्मा का मंदीर है और तुम दाम लेकर मोल लिये गये हो इसलिए अपने शरीर के द्वारा प्रभू की महिमा करो ऐसे बावल में लिखा है तो आईए हम इस प्रभू के लिए गित गाएंगे मन में हमारे रहने वाले पावन आत्मा राहों पे अपनी रात दिन हमको तु चला आत्मा प्रभू आत्मा प्रभू पवित्रा आत्मा प्रभू आज हम अप कॉंसेंट करेंगे पूरा ध्यान लगाएंगे प्रभू येशु मसी पर कि येश्व मसी हमरे लिए मारा गया येश्व मसी हमरे लिए आलो लिया जहे गाड़ा गया और हमरे लिए फिर से जीव उठा थैंक यू जीज़स थैंक यू लॉड जालो जालो एर ताहर पिर से जीज़स धिखने लॉड़। थैंक यूड़। प्रॉड़। मन में हमारे रहने वाले पावर आतुमा राहों पे अपनी रात दिन हम तु चला मन में हमारे रहने वाले पावर आतुमा राहों पे अपनी रात दिन हम को तु चला बोलो आतुमा प्रभू पवित आतुमा प्रभू आतुमा प्रभू पवित आतुमा प्रभू पवित आतुमा प्रभू मन में हमारे रहने वाले भावन आत्मा, राहों पे अपनी रात दिन हम को तुछ चला ओ, मन्मे हमारे रहने वाले पावन आतमा, जाहों पे अपनी रात दिन हम पत्छु चला ओ, आतमा प्रभू, आतमा प्रभू, पवीत आतमा प्रभू, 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 आतमा प्रभू, आतमा प्रभू, पवीत आतमा प्रभू कैसे तुआ मांगू, क्या मैं तुआ मांगू, सिखा दे आत्मा प्रभू बचन को सम्झु, भेदों को जानू, जोती दे आत्मा प्रभू बचन को सम्झु, भेदों को जानू, जोती दे आत्मा प्रभू पवित्र आत्मा प्रभू, पवित्र आत्मा प्रभू पवित्र आत्मा प्रभू, पवित्र आत्मा प्रभू चिंता पिकर छोड़ू, तुझ को ही निहारू, सिखादे आत्मा प्रभू चिंप पिकर छोड़ू, तुछ को ही निहारू, सिख दे आत्मा प्रभू बराईन भूलू, मन्स सुत्ती करू, सिख दे आत्मा प्रभू आत्मा प्रभू, आत्मा प्रभू, अवीत्र आत्मा प्रभू, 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 प्रभू आत्मा प्रभू, आत्मा प्रभू, पुवेत्र आत्मा प्रभू मन में हमारे रहने माले पामन आत्मा, राहों पे अपनी रात दिन हमको तुछ ला मन में हमारे रहने वाले पावन आत्मा राहों पे अपनी रात दीन हमको तुछ चला आत्मा प्रभू, आत्मा प्रभू, अवीत्र आत्मा प्रभू आत्मा प्रभू, आत्मा प्रभू, अवीत्र आत्मा प्रभू काहा मुझको जाना क्या है मुझको कहना राह दिखा दे आतमा प्रभू काहा मुझको जाना क्या है मुझको कहना राह दिखा दे आतमा प्रभू जहां तू न चाहे वहां मैं न जाओं रुक मुझे आतमा प्रभू जहां तू न चाहे वहां मैं न चाहू मन्ने हमारे रहने वाले आपन आतमा रहोप्यापी रात दिन हमको तूचला आतमा प्रभू आतमा प्रभू पदीत्र आतमा प्रभू आतमा प्रभू आतमा प्रभू पवीत्र आतमा प्रभू पवीत्र आतमा प्रभू ओ पवीत्र आतमा प्रभू कहा मुझे को जाना, क्या है मुझे को पहना राह दिखा दे आत्मा प्रभु जहान तु न चाहे, वहां मैं न जाओ रोक मुझे आत्मा प्रभु तो अभी पवित्र आत्मा हम को भोटों को रोक रहा है कि दरवाजे के बाहर ना जाओ अललुया और जहे इस महामारी के जहे वाहन ना बनो यह महामारी को घर में ना लाओ तो इसलिए अललुया सरकार बता रही है सब लोग बता रहे हैं कि घर के बाहर मत जाओ संभालो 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 अर अलुल्या किन कुछ काम के लिए तो हमें जाना है पड़ता है घर के पूरुशों को और विक्तियों को लेकिन प्रभू हमें संभालता है प्रभू हमें बताता है कि कहां हमको जाना और क्या है हमको करना जहां प्रभू नहीं चाहता वहां पे हम ना जाए बेकार की जगह भी ना जाए, इन दिनों में बेकार की जगह भी ना जाए, आललुया, क्योंकि प्रभु परमेशर हमें रोक रहा है, प्रभु चाहता कि हम घर में बैठके प्रात्ना करें, यह पवित्रात्मा के आदेश है, और पवित्रात्मा आदेश देता है हमारे पंत प और वो भी हमें आज्या देता है और पविद्रात्मा जो है वह हमसे बादशित करता है आई यह हम अगला गीत गाएंगे आललुया और गीत नमबर है 372 372 है पविद्रात्मा शक्ति हमें देना इस महामारी के दिनों में हमें शक्ति चाहिए और शक्ति अभी कोई देने पा रहा है इस महामारी की कोई भी दवाई नहीं है लेकिन प्रेज अललुया पविद्रात्मा के पास दवाई है है ना पविद्रात्मा के पास दवाई है पविद्रात्मा जो है वो चंगाई देने वाला है hallelujah और प्रवितरा आत्मा के पास वो सामर्थ है कि आपको चंगाई दे और आपको अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करें hallelujah, let us sing this song है प्रवितरा आत्मा के लिए शर्ति हमें देना वो बोलो हे पवित्रात्मा शर्ति हमें देना देवी वसामन हमको चाहिए प्रभु दू यह जानता है देवी वसामन हमको चाहिए प्रभु दू यह जानता है बोलो हे पवित्रात्मा शर्ति हमें देना देप्रात्मा शर्ति हमें देना पहले युग के जैसे ही आशर्य कर्म होने को पहले जैसी आखने कर्षात्य तू हमको देना प्रभु पहले जैसी आखने कर्षात्य तू हमको देना प्रभु पवित्रात्मा शर्ति हमें देना बोलो बोलो प्रभु पवित्रात्मा शर्ति हमें देना तू वरदानों से शशोबितो हम वच्चन में जड से बड़े हम जाधरती हम में आने को आत्मा की पारिश्टु बेग। शाधरती हम में आने को आत्मा की पारिश्टु बेग। प्रवित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, शक्ति हम्ने देना, संसाद की अभिला शक्से मागने, शैतानी शक्ति परचे पाने, धीरज से देरी सेवा करने, अभिशे करना हमें, अभिशे करना हमें, प्रवित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, ते पवित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, तेरी वसामत हमको चाहिए, प्रभु तु यह जानता है, तेरी वसामत हमको चाहिए, प्रभु तु यह जानता है, प्रवित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, ओ संसा की अभिल अशर से बागने, शैतानी शाक्ति पर जैपाने, संसा की अभिल अशर से बागने, शैतानी शाक्ति पर जैपाने, धीरज से तेरी सेवा करने, अभिशे कर नाम में, ओ बोलो, ए पवित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, ओ बोलो, ए पवित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, तेरी वस्तामा, अमको चाई, ब्रभु तु यह जानता है, तेरी वस्तामा, अमको चाई, ब्रभु तु यह जानता है, ए पवित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, अलेलूया, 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 वित्रात्मा, शक्ति हम्ने देना, शक्ति हम्ने देना, अलेज्य क्ति हम्ने देना, अमको चाई, ब्रभु धु यह, कर द का द ए ये ट कर को we कर दो हुआ भूर भभभभभभभभभभभभ रयंदा परियनलब है आले लुछ गलुट जिग ए ति जो से मतानि संदिली है ति लो हम इvale है टे है तियम इनका के टुछ गॉड्याद कर दिक दि कर दिक दो हम इड सकम हम तो हुआ no Come, Holy Spirit, I need you Come, Sweet Spirit, I pray Come, in your sentinel power Come, in your own special place Come, Holy Spirit, I need you Yes, I need you, oh God, hallelujah Come, Holy Spirit, I pray Come, in your strength and your power Come, in your own special place Come, Holy Spirit, I need you Come, Holy Spirit, I need you Come, Holy Spirit, I need you I need you, oh God, hallelujah Come, Holy Spirit, I need you Come, Holy Spirit, I need you I need you, oh God, hallelujah Raja Meshunasrii ki naam se Aap ke paas satay, Pita And I am dhane waad yate Prabhu, this sundar din ke liye Aaj jitne bhai bhaen Ye karakram dek rahein, Prabhu Ya dekhne waale hai Youtube pe, Facebook pe Un sabon ko aaj me Yeshu Masih ke naam se Prabhu, Prabhu unko cover kata ho Yeshu ke lahu se Me dhap leta ho, Prabhu And hey, parameshe pita Ho ne deki teri Pabitra atma unke o par manda Aaj jis jis titi mein wo hai Prabhu, dek, Raja Ar unki sari samasyaan Dur kar dhe Unki chintan ko dur kar dhe Prabhu Ar Prabhu, Prabhu parameshe Pramanit kar ki dikha Ki tu unke saath hai Hey, parameshe pita Tu pramanit kar ki dikha Ki tu unke saath hai Hemaari ye prantna Prabhu unko laghe Ar unke bhandhan Toad jaya Unki chintan Gaib ho jaya Unka bimari Unki bimariya Sab Yeshu ke naam se Dur ho jaya Ar hey, Prabhu parameshe pita Voh janay Ki Eki satcha parameshur Ar ho hai Yeshu masi Voh hai Pita Putra Ar pavitra Atma Triek parameshar Ar hey, parameshe pita Unki sari chintan ko dur kar Aaj harik jan ko Prabhu parameshar Jho yuvachan sunnay waal hai Prabhu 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 Pabitra atma Se Bhar Prabhu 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 Halleluja हमारे धान, हमारे विश्वास की करता येशु पर लगी रहे हमारे आखे उस पर मेशर क्या लगी रहे और जैसे प्रभु येशु तुने कहा कि मैं जाता और तुम्हारे लिए एक सायक भेजूंगा वो पवित्र आत्मा, उस पवित्र आत्मा की सायता हर एक जनाज ले प्रभु जी और प्रभु कैसी ले, आज हम उसके उपर डिसकस करने वाले प्रभु हर एक जन को प्रभु पर मेशर बिता, इस वचंग के द्वरा आख्शिश मिले और तेरी महिमा होने दे प्रभु एश्व मसी के नाम से, सारी बीमारियों को दूर करने के लिए धन्यवाद उनके घरों में तेरी आशिश लाने के लिए धन्यवाद ये कारे करम, वो चाहे जब भी सुने प्रभु पेरी पवित्रा आत्मा का, अभी शेख उनके उपर उतरा है और उनके बंधन तोड़ दे प्रभु जी एश्व के नाम से मांगते, स्प्रात्न को सुना कबूल कर पिता आमेन, आमेन, रामेन प्रियों कितना सुन्दर ये समय कि आज हम प्रभु परमेश के वचन को देख सकेंगे और परमेश का वचन आज हमारे लिए बहुत बड़ा-बड़ा काम करेगा हमारी आँखे खोलेगा, है ना, प्रभु का वचन हमारा आई ओपनर है और ये आई ओपनर होने के नापे हम प्रभु परमेश के स्तुद्धी करेंगे हाललुया तो मैं चाहता हूं कि आज हम सब मिलके अपने मैंपल को खोलेगा आज हम पवित्र आत्मा के बारे में देख रहे हैं आप कहेंगे मुझे पैसी की जरुरत है आजकल दुनिया में जीने के लिए पैसी की भी जरुरत होती है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि पैसे की जरुरत से जादा जरुरत इश्वर की है कि इश्वर ही पैसा देता है जो है पवित्रा आत्मा ही पैसा देता है वह हमें पैसा देने की सामर तुत्पन न करता है इसलिए हमें पैसे से ज़्यादा ज़रूरत पवित्रा आत्मा की है जो पवित्रा आत्मा प्रभी शुमसी ने हमें एक सहायक की रुप में दिया है उसके बारे में तो बहुत बढ़ लोग पैसों के लिए कितना लालची बन जाते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा इच्छा हम पवित्रात्मा को प्राप्ता करने के लिए रखेंगे, तो पवित्रात्मा सब कुछ नियंत्रन में लाएगा, पवित्रात्मा ये परमेशर है, पवित्रात्मा ये परमेशर है, और आपके हाथ में चाहिए उससे भी बढ़कर है ये पवित्रा आत्मा, पवित्रा आत्मा ये परमेशर है, अर इसलिए जो परमेशर का स्थान है, वो हमें परमेशर को देना ही चाहिए, परमेशर को जो हम प्रेम कर रहे हैं, तो परमेशर को प्रेम करना ही चाहिए, तो पहली बात हम देखेंगे, कि पवित्र आत्मा हमें क्या करता है, कायल करता है, पवित्र आत्मा हमें निरुत्तर करता है, हमारे पापों को वो दिखाता है, वो हमें बताता है कि ये पाप तुने किये है और इन पापों को तुझे छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो तु परमे पहला पवितर आत्मा काम क्या है? जब आपके जीवन में वो आएगा ना, तो आपको पाप के बारे में दिखाएगा. कि तुम कों से पाप करे ंओ, कितना इंटर्नेट देख रहे हो, कितना ज्यादा फोन पे जा रहे हो, ये पवितर आत्मा तुम को पहले दिखाएगा. इपने आप भी आते हैं मैं भी आता हूं ड़ाइबारे की कुण से अपके भावाओ बश। अगर तुम गलत काम करतें दो तो तुम्हरा नया होने वाला आर इसके बारे TanTech करें अगर कायल करेंगा है इसके समान और फिर बाद में जह है वो समुद्र में जह है वो गिरते रह जाते हैं समुद्र में मरते जाते हैं और फिर बाद में प्रभु ने तो योना को उपर कृपा दृष्टी किया और उसको जह है उस जगह से भी निकाल लाया लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि जो परमेश पव पापों की ख्षमा बाकी नहीं है तो इसलिए जो पवित्रा आत्मा को पवित्रा आत्मा की मजाग करता है पवित्रा आत्मा के विरोध में जाता है तो पवित्रा आत्मा के विरोध में बोलता है उनको अब कोई पापों की ख्षमा नहीं है वर्मेशे पिता की विरोध में लोगों ने भी बोला उनको प्रभु ने ख्षमा कर दिया येशु मसी के बारे में उन लोगों ने बोला प्रभेशु ने उनको भी ख्षमा कर दिया लेकिन अब जो पवित्र आत्मा के विरोध में जो बोलेगा उसको कोई क्षमा नहीं है तो पवित्र आत्मा के सबसे पहला काम यह है वो निरुत्तर करता है वो आपके पाप को बता देता है, लेकि इसलिए बहुत सारे लोग पवित्र आत्मा को बात करने नहीं देते हैं, आपके अंदर आता है, वो बात करता है, कि ये मत कर, ऐसी बुराई मत कर, ऐसी निंदा मत कर, ऐसा काम मत कर, ऐसी चोरी मत कर, ऐसा लालज मत कर, लेकिन लोग ज की बात मानते है तो उनके जीवन में क्या होता है पता है क्या जह है उनकी जीवन में नया जन्म होता है पढ़े है पढ़े उस वचन को युहन ना उसका तीसरा अधिया है और उसके तीसरे वचन से लेकर जह है हम बढ़ेंगे पांच वचन तक येशु ने उसको तर दिया कि म निको दिम उसने उससे कहा मनुष जब बुड़ा हो गया तो क्यों कर जन्म ले सकता है क्या वो अपनी माता के गव में दूसरी बार प्रवेश करके जन्म ले सकता है येश्यू ने उत्तर दिया कि मैं तुझ से सच-सच कहता हूं जब तक कोई मनुष जल और आत्मा से ना जन्मे तो वो परमेश्य के राज में प्रवेश नहीं कर सकता तो हर एक विक्ति के नए जन्मे पवित्र आत्मा का बहुत बड़ा भाग होता है पवित्र आत्मा ही उनको नए जन्म देता है पवित्र आत्मा के द्वारा ही उनको पाप दिखा जाता है और पवित्र आत्मा के द्वारा उनका नया जन्म होता है नया जन्म होने में हर एक विक्ति के नया जन्म मिलने में पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा तीनों का भी हाथ होता है और पवितरात्मा का हाथ तो होता ही होता है, पहले तो वो हर एक वेक्ति को निरुत्तर करता है, कायल करता है, फिर वो इतना कायल करता है कि कुछ लोग जो प्रभु के चुनेवे हैं, वो एकदम प्रभु को ग्रहन करते हैं, जिहां प्रभु में अपने पापा से माफी और वो जल और आत्मा से जन्म लेते हैं कितने अच्छी बात तो आधे कि पवितर आत्मा दूसरा कारिया वह हमें छहां कि अकसर है रोग कि हम उसकी अराथना करेंा अन्याति करें हमत्रेंगे यह elabor लिश्ञाटơn है और उसके 22 वचन से लेकर हम पढ़ेंगे 22 से लेकर 24 वचन तक तुम जिसे नहीं जानते उसका भजन करते हो और हम जिसे जानते हैं उसका भजन करते हैं क्योंकि उद्धार यहुदियों में से है परन्तु वो समय आता है वरन अब भी है जिसमें सच्छे भक्त पिता का भज आत्मा और सच्चाई से करेंगे क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को ढूनता है परमेश्वर आत्मा है और अवश्य है कि उसके भजन करने वाले आत्मा और सच्चाई से भजन करें प्रेज लौर्ड तो ये प्रभी येश्यु ने तुमको सिखाई थी प्रभी येश्यु मसी की बढ़ाई आपके द्वारा कराएगा ये प्रभी येश्यु मसी की बढ़ाई आपके द्वारा कराएगा तो प्रभी येश्यु की बढ़ाई करेगा जिसके अंदर पवित्र आत्मा नहीं है वो अपनी ही बढ़ाई करता रहेगा अपना ही गोड़ा आगे बढ़ाता रहेगा लेकिन जो पवित्र आत्मा से भरा है वो सारी महिमा प्रभु को देगा He will be very careful to give all the glory to God तो हमें हमारे अंदर पवित्र आत्मा है तो हमेशा प्रभु येशु को स्तान देंगे जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा Hallelujah तो क्या करेगा वो तुमसे आराद्मा कराएगा और परमेशर आत्मा है और अवश्य है कि उसके भजन करने वाले आत्मा और सच्चाई से भजन करे आत्मार सच्चाई से बजंग करें तो जब हम पवित्रा प्रभु येश्य मसी को उच्छा उठाते हैं तो जब तक पवित्रा आत्मा किसी को ना दिया जाता है तब तक वो प्रभु येश्य मसी को अपने जोड में ग्रहन नहीं कर पाएगा और नहीं वो प्रभु की आराधना कर पाएगा तो तिसरी बात हमने देखी कि वो कैसे आपको आराधना करवाएगा जहे सुबसुब उठने के बाद में आपसे गाना गवाएगा सुबसुब उठने के बाद में आपके द्वारा आराधना होगी और परमेशर की आरादना करना आपको अच्छा लगेगा ये कौन कर रहा है पता है क्या कौन करा रहा है ये पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा हमारे द्वारा जह है वो आरादना परमेशर पिता को परमेशर येश्मसी को दिलाएगा हम पवित्र आत्मा के द्वारा चलाए च प्रभू की बात है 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 प्रभू की बात ह वो संगती करता है, संगती करना उसको बहुत अच्छा लगता है, और संगती जब वो करता है, तो वो हमारी सारी कमी घटियां दूर करता है, और हमें अच्छे आदते लगाता है, बहुत सुंदर, जह है, पवित्र आत्मा क्या करता है, हम पढ़ेंगे उस वचन को हाललुया और युहन ना उसका 14 द्हा का 16 वचन और मैं पिता से विंती करूंगा और वो तुम्हें एक और सहायक देगा कि वो सरवदा तुम्हारे साथ रहे सरवदा तुम्हारे साथ रहे तो यह एक वेक्ति का उधार हो गया अर वो कहने लगा कि मुझे ऐसा सहायक चाहिए मुझे ऐसा फ्रेंड चाहिए और वो एक झए जभी अपासा जाता है डॉक्टर कैते कि कि डॉक्टर क्या तुम्हे मेरे साथ चबीसो गुंटे रहे रहे क्या मैं・ मुझे अजे 75 ए मैंजे ऐसा कुआ थी के बारे में प्रचार किया गया और मेरे पास्टर ने उसको प्रभु के बारे में बताया और जब उसको प्रभु के बारे में बताया गया उस अमिताप को तो वो एकदम बदल गया और उस वो जो हमेशा निराशा में डिपरेशन में आत्मत्या के विचार करता था वो अब ज मैं यही बाद को पूछ रहा था कि दॉक्टर कि तुम मुझे मेर मुझे अपने साथ चोवी सो गंटे लखो या डॉक्टर ने का भईया मेरी पत्नी तो है मेरे बच्चे भी है का चुवी सो गंटे तुरी अपने साथ रख सकूगा लेकिन परमेशरी ऐसा है कि जो चोवी सो अगंटे आपके साथ रह सकता है आपके उपर मंडल आएगा आपके अंदर रहेगा आपसे बाते करेगा आपको कभी नहीं छोड़ेगा हालोलिया वो सो तुमारे साथ रहे परमेशरी आपके साथ संगरी करना चाहते हैं लेकिन हम क्या करते हैं फोन पे लग रहते हैं परम हमारे हमारा इंतजार कर रहा है लेकिन हम प्रभू को कोई स्तान देते नहीं पवितरात्म को इस्तान देते नहीं और यह पवितरात्मा को बहुत दुग लगता है यह उसका इंसल्ट होता है यह इंसल्ट पवितरात्मा का अगर हम पवितरात्मा के साथ बात नहीं करेंगे उ तुने कहा ना प्रभू, कि तु सरवदा मेरे साथ रहता है, अब इस को रोना से मुझे बचा, हे पवित्रा आत्मा, इस करोना से मुझे बचा, प्रियों, ये संगती करता है, अब मैंने प्रात्ना करी, हमारी केलवरी चोच की सिस्टर लीना है, लीना सिस्टर के शरीर में ब दर्द ख़वम हो गया और जह सर का दर्द चला गया और जह क्यों कि पवित्र आत्मा मेरे साथ है और मैंने पवित्र आत्मा से भिंती करी एशु मसी के नाम से उसको चंगाय मिल जाए और पवित्र आत्मा ने सुना पवित्र आत्मा एकदम सिस्टर लीना की उपर गया और सि प्रियों आप अगर बीमार है तो मुझे फोन करीगा जह मुझे पताने कि आप बीमार है क्या नहीं अभी इतनी बड़ी पविदरात्मा गिफ्ट मुझे मिली नहीं है पिछले लॉक्ड़न में भी बोतों ने कहा था कि पास्टर का एक फोन भी नहीं आया हमारे पास अब जह है आप बीमार है तो आप मुझे फोन करीगा तो मुझे मालूम चलेगा मैं आपके साथ संगति करूँगा और यह अपक्षमत करी कि पास्टर ही फोन करेंगे आपको लेगिन आपको मैं बिंती करूँगा कि आपको अगर आप बीमार है तो आप कौन सी मेडिसिन ले इसके मत जाए पवितर आत्मा सरवदा तुम्हारे साथ रहे ऐसा प्रभू ने कहा है और ये पवितर आत्म जब हमारे श्रीजों में प्रवेश करता है न तो वो एकदम पूर्णता चंगाई देता है कितने अची बात चोद्धी बात कि वो हमारी हमारे संगती पवितरात्मा के साथ बात्चित करिया है and he's your true friend आललुया पवितरात्मा आपके साथ आपको सहयक के रुप में दिया गया है बहुत बड़ी बात है आललुया जो है वो आपका परमेश्य तो हई है लेकिन वो आपको सहयता करेगा अगर आपको है कि पवित्रात्मा में दूर करें पवित्रात्मा वो प्राबलम दूर करेगा हाल लिया हम कितनी बार प्रात्ना की और प्रभु ने हमरी प्रात्ना सुनी और कितने सारे प्रात्ना को उत्तर प्रभु ने दिया यह गवाई है हमारी कि प्रभु हमरी प्रात्मा को सुनता है पवित्रात्मा की सहायता लीजे, मैं मेरी शक्ती सीमीत है, मेरी पत्नी की शक्ती सीमीत है, हम दोनों सब कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हम दोनों जो पवित्रात्मा कुछ मांगते हैं, तो असंभो कामों को पवित्रात्मा संभो करके दिखाता है, क्योंकि वह सरवदा हमारे सा प्रियों जितने दिन आप यहां पर है पविद्रात्म कभी नहीं छोड़ेगा आपको लगता करो ना मुझे ना पकड़े पर पविद्रात्म आपके साथ है और वह आपको कभी नहीं छोड़ेगा और अगली बात हम झांगे कि वह क्या करता है पता है कि वह गुड़ बाते प्रगट करता है क्या होने वाला है वह प्रगट करता है अगर आप उससे ज़्यादा बाते करोगे तो वह आपको गुड़ बाते प्रगट करेगा अगर बाइबल में अगर आप पड़े पहला कुरुंतियों और उसके दूसरे परदु जैसा लेक्षा है, कि जो आखने नहीं देखा, और कान नहीं सुना, और जो बाते मनुष्ट के चित में नहीं चाहिए, वे ही हैं, जो परमेश्वर ने अपने प्रेम ने वारों के दाखिए, परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रखिए, क्यो सब बाते जांसता हैं, और परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रखिट किया, कि हम सोने के रास्ते पे चलने वाले हैं, कि हम सुवर में रहने वाले हैं, कि हमारे जिन्दगी जो है, अनंतकाल के लिए होने वाली है, जो आखने नहीं सुना, चित में जो बाते नहीं आई, ऐसी बाते परमेश्वर ने अपने प्रेम करने वालों के लिए तैयार किये हैं, तो पवित्रा आत्मा प्रगट करेगा, आपको किस के साथ शारी करनी है, आपको 12 के बाद कौन से लाइन लेना है, कौन सी जगर पे कौन सा चुनना है, आपको प्रगट करने में आपको आनन्द लगे हैं, कुछ लोगों को परात्ना करने में आनन्द नहीं लगता, मण करने के लिए पवित्र आत्म के साथ बोलने के लिए उनका मन नहीं लगता उनको गाली गलोश में जगड़ब बहुत आनन्दा आता है लेकिन पवित्र आत्म में तो इस दुनिया की बाते भी आपको प्रगट करेगा और आने वाले दुनिया के बारे में भी प्रभू आपको प्रगट करेगा वो गूड बाते बताता है वो आलोलया सारी बाते प्रगट करता है बड़ा जबर्दस्त प्रकाशन देता है रेवलेशन देता है इसलUNG पवित्रात्मा जो tellement होने वाली बातों के बारे में आपको बता देता है हो सकता है कि आप प्रॉफेट नहों लेकिन पवित्रात्मा के साथ शंत 270 को एना तो पवित्रात्मा कहें आज नी जाना है कल जाना है पवित्रात्मा आपको बताएगा और पवित्रात्मा बता कि आपके बड़े-बड़े एक्सिडेंट से आपको बचाएगा, बड़े-बड़े हाथ से आपको बचाएगा, तो पवित्रात्मा जिनोंने प्रभू ये शुग रहन किया है, जिनको पवित्रात्मा मिली है, उनको पवित्रात्मा चलाता है, और उन गुद्बाते प्रगड करता है गुद्बाते प्रगड कोई करनेता है जो है लेकिन पवित्रात्म कराया आज भी जब मैं लोक्डाउन की दिनों में बैठा हूं तो मुझे चांती से लोग बैठने नहीं देते पास्टर यह विक्तिय इसके लिए प्रात्ना करो फड़ाफ़ फोन आते हैं मेरे फोन तो अभी जो है लोक्डाउन की दिनों में ज्यादा बचने लगए अब मैं बहुत हुआ हूं इस बात से कि मुझे फोन बार बार आ रहे हैं मैं अगर पॉन अगर स्विच आफ करता हूं या अगर बंद पर शिर्फ मेरी प्रात्ना के लिए बाकि प्रात्ना चोड़कर मैं कभी भी जो है उसको जह है एर प्लेन मोड पे नहीं करता मुझे कि लोगों के साथ बात्चित करनी है उनको प्रभू की पवित्र आत्मा के बारे में बात्ता है और मैं जब सोता हूं तब भी में मेरा पॉन्ट है जए दीन में कर फोन अपना आउनी रखोंगा मैं इसको स्विच आफ ने करूँगा और आज भी मैं सोता है तो तो आप प्रा प्रभू में लिखा हुआ है कि पवित्र आत्मा जब अगला जो काम है जो है अच्छेट भी बात पवित्र आत्मा क्या करता है पता है पहला करूंतियों को उसका दूसरा अध्या है और उसके चोधे वचन उसको पहेंगे हम रुपए पढ़े जॉली इसको और मेरे सुपद्शार में ज्याना की होंने वाली बाते नहीं परनंथु आत्मम सांत प्रमाताः प्रैस अलोछ तो जब प्रात्मा आता है तो वो अतुली था प्रवित्र कामा जो हो प्रेंथा Τयोलों 16 स entire year वो पभी तरहात्म हमारी सहायता करने वाला है एक में वाइरस दूर करेगा वो के वो क Wow sub attendance ले वाप वाप सहयक के रूप में प्रिया ग्या बहुत बार जहें प्रिकॉर्दश को भूर्द प्रिकॉर्ष प्रिकॉर्चेंच सर्क ने के लिए प्रभु येश्व मसीर की पवित्र आत्म चबाएगी एक मिनुट में आपको बिविस्तर से उठाएगी 38 साल से जो बिवादा प्रभु ने का अपने खाट उठा और चलना फिनना शिरु घर दे अपने घर चला जा और वो घर चला गया एक शन में उठ गया वो 38 साल से बिमार तो ये महामारी क्या करेंगी ये महामारी आलोलिया आपको मार नहीं सकती आलोलिया जब तक प्रभु का आदेश नहीं हो और प्रभु अपने लोगों के लिए आदेश नहीं देगा योगी प्रभु को आप से अपनी सेवा लेनी है ट् करो अपने फॉर्म को इस्तिमाल करो और प्रचार रखाम बंदने होना चाहिए प्रचार रखाम लगाता चाहिए क्योंकि प्रभी शुमुसी बहुत जल्दी आने वाला है तो बाइबल में लिखा है कि आलो लिया यह पवित्रा आत्मा जो है वह सामर्थ है ना तो बल से ना शक्ती से पर मेरी आत्मा के द्वारा ना तो बल से ना शक्ती से पर मेरी आत्मा के द्वारा ये पाहा तल जाएगा ये पाहा तल जाएगा ये पाहा तल जाएगा मेरी आत्मा के द्वारा ना तोबल से ना शक्ती से पर मेरी आत्मा के द्वारा ना तोबल से ना शक्ती से पर मेरी आत्मा के द्वारा ये महामारी तल जाएगी ये महामारी तरहेगी ये महामारी तल जाएगी मेरी आत्मा के दुआ रा ना दो बल से, ना शक्ति से, पर मेरी आत्मा के दुआ रा ना दो बल से, ना शक्ति से, पर मेरी आत्मा के दुआ रा ये शेतान हार जाएगा कि इस शेतान अर जाएगा, इस शेतान अर जाएगा, मेरी आत्मा के ख्वारा, ना भूबल से, ना शक्ति से, भर मेरी आत्मा के ख्वारा, ना भूबल से, ना भूबल से, ना शक्ति से, भर मेरी आत्मा के ख्वारा, ये माहा मारी तर जाएगी, ये मेरी आत्मा के ख्वारा, पवित्रात्मा के ख्वारा, पवित्रात्मा के ख्वारा, ये माहा मारी तर जाएगी, वह आपको कुछ नहीं कर पाएगी, और भश्जन सहीता में बड़ा सुन्दरिती से लिखा हुआ है, वहां पे माहा मारी के ख्वारा जिकर आया हुआ है, और बड़ा सुन्दरिती से, प्रभू परमेश्य कहता है कि माहा मारी तुम्हें कुछ नहीं कर पाएगी, हाललूया, कि प्रभू परमेश्य कहता है कि उसने जो मुझे से प्रेम किया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाओंगा, मैं उसको उत्यस्तान पर रखूँगा, मैं उसे हाललूया, और वह तुझे बहले के जाल से और महा मारी से पचाएगा, हाललूया, लेकिन कब जब आप परम प्रदान के चायवेस्तान में बैठे रहेंगे, आप परमेश्य के चायवेस्तान में ठीकाना पाएगे, शरावियों के साथ नहीं बैठे रहेंगे, जब पिलगाने वालों की महिलाओं के साथ नहीं बैठेंगे, गलस संगतिय नहीं करेंगे, ले प्रभु के पंखों के आर्ट में आप आओगे तो कौन सी दुनिया की महामारी आपको मारी की प्रियों क्यों आप अविश्वाज जद्दा रहे हो आपको कोई महामारी मार नहीं सकती है अपने प्रभु परमेशर आपको जरूर राश्रुषित करेगा प्रियों तो आत्मा का सामर्थ पवित्र आत्मा की सामर्थ बल से नहीं शक्ती से नहीं लेकिन इन दिनों में पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा not by mind and not by power but by my spirit says the Lord hallelujah यह जह है ना तो बसे ना शिस लेकिन मेरी आत्मा के द्वारा यह काम पुरा होगा तो आज आप सामर्द पे मट जाईए और नहीं आप शक्ती पे जाईए आज आप पवित्र आत्मा का मदद ले लिजे अगली बात मैं आपको बताना चाहता हूँ बड़े सुन्दर बाते बता रहे हम पवित्र आत्मा आत्मा के द्वारा जह है पवित्र आत्मा हमारे अबज़ा लेता है अभी पिछ्टी नों में दुष्ट आत्मा आया था एक भेन राधा है हमारे मतलब सिस्टर सुनिता थापा ने एक सिस्टर राधा को हमारे चर्च मिलाया और सिस्टर राधा ने कहा कि मुझे मेरी शादी नहीं हुई है मेरी शादी के लिए प्राप्त ना करे है तो उसकी शादी हो गई और शादी हो गई सब्सक्राइबוכ取्री संभडियों काम था देखते हैं को सी शैतान की आत्मा करती है क्योंक् bonuses कि प्रभु की उपसी में खड़ा प्रभु की संगती में प्रात्मा में प्रमी पर से जब हम आराद्मा शुरू करें प्रात्मा करते रहा है और प्रात्मा कर रहा तो इतना जोर से प्लास्टिक की चेर है इतनी जोर से उसने धक्का मारा वो शैतान ने एकदम सीर के बल जाके गिर गई मैं तो इतना अस्वस्त हुआ मुझे लगा कि कोई उसका सीर तो फट तो नहीं किया लेकिन जब मैंने देखा तो सर्फ हटा नहीं था और फिर बाद में हमने उसके लिए प्रात्ना की राधा के लिए बता कि राधा जी आपको प्रभुयेश्यों को ग्रहन करना है और कृष्णा जी को भी मैंने बताया उनका विश्वास बढ़ गया आज राधा में प्रात्ना जब से उनकी शादी हो गवाई है तब से सारे काम गडबर हो रहे हैं बहुत अच्छा काम था, शुड़की बीमार हो गए और कृष्णा जी पता ने क्या और उनकी राधा को उपर दुष्टा आत्मा का असर है और उस राधा को हमने प्रात्ना करके उस दुष्ट आत्मा का सज़ जब वो हड जाएगा और पूर्न अताव प्रभु को गरहन करेगी तो उनको काम भी मिलगा उनको पैसा भी आएगा क्योंकि दुष्ट आत्मा निकल जाएगी और पवित्र आत्मा आएगी पैसे लिखाएगा बड़े सुंदर इदिस है प्रभु का वचनम पढ़ेंगे आललुया कि रोमी उसके आठ हध्या ध्याएगे चोदा वचनमे इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाई चलते हैं वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाई चलते हैं दुष्टा आत्मा के चलाई नहीं चलते हो आत्मा के चलते हैं पवित्र आत्मा के द्वारा चलते हैं आज जो में पवित्र आत्मा के द्वारा चलना है पविद्रात्म क्या चाहता है पविद्रात्म तु क्या चाहता है ऐसा प्रभु को बार बार पूछे पविद्रात्म के द्वारा चलाए चले पविद्रात्म के द्वारा चलाए चले पविद्रात्म के द्वारा चलाए चले पविद्रात्म आपको आगे बताएगा मेरे इसलिए जितने पवित्र आत्मा पमेशक के द्वारा चलते हैं वे ही परमेशक के पूत्र है वो परमेशक का पूत्र है परकोणकों प्रविरात्मा की कि बड़ी सामर्थ पताएं, कि पवित्रात्मा की सामर्थ कितनी है। हमारे पास एक दुष्ट आत्मा को निकाल रहा था। तो एक हात में पांच लूग वह tämä गोल गोल पर लगा तो प्रभह प्रभुगाश मा कहार तो अ miss पाश्टर हम तो उसको पकड़-पकड़ कि इतना बोल रहे है ते बैढ़ जाया बैढ़ जाया बैढ़ जाया ऑढ़ सुनता है नहीं था तो मैंने कहा कि इस शैटान के अनदर जितनी ताकत है उससे बड़ी ताकत वाला पर UMING मेरे अंदर है यह बड़ी काकट वाला परमेशन जार अब इसको भी पहिछाना नहीं है आप उसको पहचाना और आप का अंधर यो प्रवित्रा आत्मा है वह उत्तर देगा अरवे दुर्श्टा आत्मा नश्ट होगी अरुप इप्रभीश्व मसी त्वारा आजाद्ड हो गया आरो शुट कर दिया है यह पताने चार सो सब्सक्राइब कि वह सारी से बढ़कर हमारे पवित्रात्मा की ताकत है उससे बड़ी ताकत की वह पवित्रात्मा की ताकत है अगर हम नजर अंदाज करेंगे तो हमारा काम दोney चलेगा बाइबल में लिखा हुआ है, जौली, रोमियों उसके आठ अध्ध का 11 वचन, और यदि उसी का आत्मा जिसने ये शुगों मरेहों में से जिलाया, तुम्हें बसा हुआ है, वो तुम्हारी मरनहार, देहों को भी अपने आत्मा के द्वारा जो तुम्हें बसा हुआ है, जिल वही आत्मा तुम में है वही आत्मा मुझ में है और वही आत्मा आप में है और आपकी महामारी और मरी और करोना को दूर करने की सामर लगता है अप जो है वह परभुतिर आत्मा को पाया है तुम मैं होगी और मुझे तू नहीं वहाँ बंदो कि आपको लग गया होगा प्रेज ड़ॉर्ट वो प्रभुतिर आत्मा निकाल देगा जौली को लगया था, मुझे को लगया था, करोना लेकिन प्रभु की करोना ने हमको लपेटा वो करोना भाग गया जिस आत्मा ने येशु को मुर्दो में से जिलाया वही आत्मा अब हमारे अंदर है वही आत्मा तुमारे अंदर है विश्वास करिये और वही आपको चिलाएगा, वही आपको चंगाई देगा, वही आपका भाग्य का उदय करेगा, वही आपके जीवन को ऊचा उठाएगा, वही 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 पवितरात्मा, वही पवितरात्मा आपको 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 आ प्रगट करेगा आपके द्वार सामर्थ दिखाएगा एस सामर्थ सिर्फ बड़े-बड़े लोगों के द्वारा आपके द्वारा प्रबु कुछ वदेख वे जब हम पवित्रा आत्मा के द्वारा भर जाएंगे तो हम पवित्र आत्मा के द्वारा चलेंगे और उसके पूत्र बनेंगे जो पवित्र आत्मा के द्वारा चलते है वेही परमेश्य के पूत्र है जो अपनी इच्छा से चलते है वो नहीं जो है इंटरनेट जो चलते है जिसने ये शुमसी को मुर्थ में देगा तो वो तुम्हें भी जिलाएगा और तुम्हें भी तरब दो चाहेगा अलेलूया वो हमेशा अदुमेरे तेरे साथ रहेगा हालललिया वाईबल में कहले गा, वो सवर वदrzyो तुमारे साथ रहेगा, यहाँ जा आप रहना चाहतें प्रभुगे के साथ, उस सामोरती, सबसे सवधरशक्तिमान, पवित्रात्मा के साथ रहना चाहतें आप, हाललिया, ऐसा आत्मा, पवित्रात्मा जो दस-दस लोग, हैसा लगा क्यों कि मैं बहुत बड़ा हूँ कि मेरे अंदर लगा कि तुम है वह उस से बड़ा है तुम है तुम्हें जो है वह बड़ा है जो सब्सक्राइब अच्छार में वह आपको परशान करेंगी निराशा का लाएगी डिप्रेशन लाएगी लेकिन जब आनंद का अत्मा और कम होंगे आप हर एक बात पर और प्रभु आपको आशित करेंगा हाई हम दूआ करेंगे प्रभु जितने सारे यह प्रेक्षक है प्रभु परमेशर्प लोगों के लिए मैं प्राफ्मा करता हूं उनको बड़ी बरकत दे बड़ी आशिश द अपना हाथ बढ़ाईए और अलोलिया परमेशर्प आज आपको चंगाई देने वाला है यस अलोलिया हमारी हाथ के और अपना हाथ बढ़ाईए अपने स्क्रीन पे अपने फोन के और अपने टीवी के ओपर आप जहां जा जो जिसकी दौरा आप देख रहे है अपना पर आप इश्वास करेगी कि परमेशर्प आपको चंगाई देने जा रहा है प्रभुजी आज इन भाई बेनों के लिए मैं विशेष प्रात्ना करता हूं प्रभु के अंदर का डर और भय तु दूर कर दे तुने हमें डर की आत्मा नहीं दिये प्रभुजी अर इसलिए हम ध प्रभु जन तु दूर हो जाए शे के नाम से प्रभु एक शन में एक शन में तुम इटा सकता है प्रभु जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा आने दे पवित्रा आत्मा उन लोगों के ओपर जो भीमार है और येश्व के नाम से उनको चंगाई मिल जाए और येश् प्रमेशर रखे, डॉक्टरों पर दवाईयों पर अपना भरोसा ना रखे, परमेशर पर अपना भरोसा रखे, और फिर डॉक्टर की दवाई ले, फिर डॉक्टर से बाचित करे, यह उनकी प्रभू बचाने वाला तुई है, मारने वाला तुई है, जो आत्मा, जिस आत्मा येशु को मुर्द में जिलाया, वही आत्मा जिन लोगों के जीवन में जाए, और उनके सारी ऐसी मरी परिसिती को जिन्दा कर प्रभू, और सारा डर भै दूर करता है प्रभू जी, ओ प्रभू साहेता कर, जो डरते हैं, वो जल्दी मरते हैं, हम डरेंगे नहीं, हम येशु साहेता है, और जो जो देख रहा है, यूतुब से जो जो देख रहा है, यूटूब से जो तो देख रहे हैं, उनके उपर भी तिरी पुइतराथमा भखरते, जब भी ये कारे करम देखा जाएगा, तब तब तेरी समठे पुइतराथम उनके उनके उपर उतर आएए, और वनको चुटकारा मिले, ओ रभा, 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 शांदर, अर रेसीव रिलिव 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 रि दो प्रियों प्रभु आपको आशिशित करें आपको जरूर चंगाय मिली है और प्रभु परमेश्य आपके जीवन में जरूर कारे करेगा और जरूर आप हमारे साथ संपत में रहिए हम कोशिश करेंगे कि अपके साथ हम ये फेस्बुक के द्वारा आएंगे और आपके साथ वचन बाढ़ेंगे May God bless you और प्रभी येश्व मसी का नुगरह परमेश्र विद्धा का प्रेम और प्रभी द्रात्मा की संगति हम सबों के साथ कास करके कलवरी चछ के साथ कलवरी चछ के हर एक विक्ति के साथ और हर एक इस फेस्बुक यूटूब और जहाँ जाए कारेकर हम जा रहा है और सारे विक्तियों के साथ आज से लेके प्रभी येश्व मसी आने तक बनी रहे है आमेन आमेन